Hello everyone, welcome back to my channel, it's Multisolve तो बहुत दिन बाद मैं व्लॉग ला रही हूँ, तीन से चार दिन बाद तो यह व्लॉग मेरे लिए बहुत स्पेशल है यह व्लॉग में क्यों बना रही हूँ, आप लोगों को आगे जाके पता चलेगा बहुत स्पेशल व्लॉग है क्योंकि आज मैं अगर स्कैमेरा के सामने आके हिम्मत करके बोल रही हूँ कुछ भी, इसके पीछे यह इनसान है, मतलब भगवान और इनसान मेरे लिए है, इनसान और भगवान दोनों है, क्योंकि यह मेरे बाबा है अगर मैं आज जो भी हूँ, जो भी मुझे सक्ती मिली है, जो भी कुछ मिली है तो यही इनके लिए ही है और अगर आप लोगों को प्रिवियस मेरा व्लॉग देखना है गनपती का व्लॉग में कोई लिंक नहीं करूँगी बाबा मेरे जिन्दगी में कैसे आया था, वो आप लोगों को पता चल जाएगा थोड़ा जाके चेक कर लेना, गनेश पूजा व्लॉग बोलके है मेरी चैनल पे तो यहां मैं आज साही बाबा की गुरू पूरब कर रही हूँ आज 23 जुलाई की रात है, preparation शुरू हो गई है, मेरी बेहन गुड़ी मेरे साथ है मतलब वो आई है, इसी पूजा के लिए वो आई है, यह मैं फर्स टाइम सुरू कर रही हूँ और मैं, आप लोग सोचो कोई जनकी यह show-off क्यों करी है, जो सोचना है सोच लो, क्योंकि मुझे गुड़ी गुड़ी के बोलने का कोई ज़रत है, तो आजा मेरे साथ, तो आप लोग एक बर मेरे मेरे से meet कर लो तो बोलने ही, मैं ऐसे ही बोल दी थी, क्योंकि बहुत किसी ने बोलना है, ठीक है, छोड़ो जो, जिस लिदे बोलना है, बोलना है, तो तुम तो कर रही है, तो मेरे लिए ये पल बहुत ही special है, मैं कल पता नहीं आप लोग से कैसे मिलूंगी, वो आ नहीं रही है, बस जहा रही है, आप लोगों तो उसको पता ही है, वो मेरी बेहन है, तो मैं बहुत ख़ुश हूँ, मेरी बेहन मेरे साथ, इस special दिन पह है, मैं जूनी में दीदी आ, ये लोगों को بहुत मिस कर गई है, जूनी और दीदी आ, मेरी इल्डर सीस्टर है, जूनी, उसका बेटी नीज ह उसका बेटा भी एक चोटा सा बहुत मिस कर रही हूँ मेरी मापापा और गुड़ी मेरे साथ है मैंने इस दिन के लिए ना मैं कभी नहीं सोची थी गाइस कि मैं आज बस अब मैं कुछ नहीं बोलूँगी मैं बहुत इमोशनल रहूँगी बस हाँ पर गुड़ी थोड़ा थोड़ा क्लीप लेगा पता नहीं कल का दिन मैं आप लोग से साथ दिन बात कर पाऊंगी कि नहीं पर हाम है कुछ कुछ जो मैं preparation करूंगी थोड़ा थोड़ा clip ले लूँगी फिर दर बार मैं और गुड़ी जब जाऊंगी वो भी दिखाऊंगी बस आप लोग भी pray कर लेना बाबा से कि बहुत खुश रहू मैं भी pray करूंगी जो लोग मुझे दिल से चाहते हो मेरी well wisher हो मुझे दिल से देखना चाहते हो वो लोगों के लिए मैं हमेशा बाबा के लिए मतलब बाबा के पास pray करूंगी कि बाबा आप इन लोगों को हमेशा कुछ रखना जो लोग मुझे हिटर से उन लोगों को थोड़ा सू बुद्धी देना और दिखा देना परदा उठाके कि असलियत क्य आए तो चलो गाइज यही बोलना चाहूंगी बस ओम साहिराम और यहां कल मेरी बैन और मैं दोनों आप लोगों के साथ सहर करूंगी पता नहीं बात कर पाऊंगी कि नहीं क्योंकि अप लोगों को पता है यह पूजा का काम बहुत होता तो चलो गुड़ी क्या डेकोरेशन किये और थोड़ा बहुत क्या पिपोरेशन हुआ है आप लोग देख लो तो चलो फिर अप कल सुभा मिलेंगे और बीच-बीच में मिलेंगे ओके बाई कैमेरा पकड़ने के लिए मैं ही हूँ गुड़ी थोड़ा काम कर रहा है तो देखो मैं आप लोगो दिखाती हूँ यह जो डेकोरेशन है ना यह गुड़ी ने किया है वो भी दिल से किया है और बहुत हसके और मस्ती से हम लोग कर रहे थे तो यहां मैंने काली चना बना नहीं बाबा के लिए कल तो यह चना मैंने बीगों के रख दिया और इधर देखो और इधर देखो सारा फूल उसके बाद जो जो खाना में बनाऊंगी बाबा के लिए वो है कि ठीक है अब मैं आप लोगों से कल मिलूंगी और थोड़ा थोड़ा क्लीप में आऊंगी और गुड़ी से भी थोड़ा आप लोग मिल लो एस प्रावन भी और अईएर याड़ी से ईमानाप लोगो उसाй से ख्राव़ा बरुशर लोगो उस्ट रॕछी से, कर दो दोड़ क्लें अज़ा को बर गुर्पर इसकि जाएरिय। पुस चमतकारी लाव हाँ, करीउग में वो ब्रत, बड़ी ही चमतकारी ब्रत है यही सभी मनस कामनाई पुर्ण करता है, लेकिन साई बाबा पर अटुट सर्धा बिश्वास और धीरज रखना जरूरी है ब्रतो की करने के समय में किसी भी प्रती इर्शा द्रिश्य नहीं होना चाहिए और जूट, छल, कपट, आदी, बूरी आदत के भी आदत नहीं होना चाहिए साई की सरन करना चाहिए इनी सब बातों का ध्यान रखते हुए जो भी भक्ती और स्रद्धा से साई बाबा का उज्जापन करता है साई बाबा उनकी मन कामनाए अनवश्य पूर्णन करेगा अहायता लेने मेरे पास आएगा मैं उसकी अवश्य सहाता करूंगा जो भी व्यक्ती मुझे तन मान और वचन से समरोन करता है उसका रिंद मुझ पर चर जाता है जो नित्य साई बाबा को भजता है उसे भेद अभेद नहीं रहता धर्ती पर जब जब भी धर्म की हानी और अधर्म का बोलवाला हुआ है तब तब ईश्वर ने ना जाने कितने ही रूपों में इस संसार में जनन लिया है पर जाने कितने ही रहता है